फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, एकदम एकदम अच्छे से मेरे को क्लैरिफाई करने को दो, जिसको भी लगता है कि team did not want me as a manager, इसके लिए मैं मेरे को निकाला गया था। Uh, पूरे इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में ऐसा कोई रोस्टर, ऐसा कोई प्लेयर, ऐसा कोई एनालिस्ट, ऐसा कोई कुछ भी, कोई भी सपोर्ट स्टाफ ऐसा नहीं है जो सोल के मैनेजमेंट डिक्टेट कर सकता है कि सोल का मैनेजमेंट कौन रहेगा। सबसे पहले भी आपको एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पे मैनेजमेंट डिसीजन लेता है कि रोस्टर्स के साथ क्या होगा, रोस्टर कोई डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में इन्वॉल्वमेंट नहीं होती। I step down because मेरे को लगा था आ, मैं यूजफुल नहीं हो रहा हूँ सोल के लिए और ना ही मैं अपने कंटेंट पे फोकस कर पा रहा हूँ, इसके लिए I step down. मुझे नहीं चाहिए था कि मैं बर्डन बनूँ सोल के ऊपर, तो मैं स्टेप डाउन हुआ। और जब मेरे को लगा कि दो तीन महीने का ब्रेक हो गया, कंटेंट पूरा फोकस मैं नहीं कर पा रहा हूँ अच्छे से, ई स्पोर्ट्स मेरा पैशन है, तभी मैंने फिर से वापस थक भाई को सजेस्ट किया कि you know I want to be back the same way with the same vigour and with the same drive जो कि मैं तीन साल पहले आया था। तीन साल मैंने थक भाई को ऐसे ही बात की कि तीन साल पहले मैंने सोल मांगी थी आपसे, पूछा नहीं था आपको, मैंने बोला था कि मेरे को आना है, मैं फिर से आपको बोल रहा हूँ कि मेरे को आना है तो दे दो मेरे को सोल वापस। और ये I think मैंने लास्ट स्ट्रीम पे भी बोला था कि तीन चार दिन में मेरे दिमाग में कुछ है तो होपफुली डिस्कस करके मैं आप लोग को ये चीज़ बताऊंगा, आ, तो वो भी आपको पता होगा। मतलब तीन चार, मतलब ये थोड़ा टाइम से मेरे दिन, दिमाग में चल रहा था, दस पंद्रह दिन से। आ, तीन चार दिन पहले मेरी बात हुई और ये सब कंफर्म हो गया। तो ये बिल्कुल भी ऐसा कुछ है नहीं कि टीम को मैं नहीं चाहिए था या किसी प्लेयर को मैं नहीं चाहिए था, बिल्कुल ऐसा नहीं है। ऐसा कभी होगा नहीं सोल में, कभी भी नहीं होगा, ना आज ना कल। कोई भी प्लेयर, कोई भी कितना भी फेमस हो जाए, कितने भी फॉलोअर्स आ जाए, कोई ऐसा कुछ कभी होगा नहीं, कुछ भी नहीं हो सकता कि वो लोग डिक्टेट कर पाए। और जब मैं स्टेप डाउन हुआ था तब इनफैक्ट टीम वाले दो तीन लोगों का मेरे को मैसेज भी आया था, ऐसा क्यों हुआ, क्या हुआ, you know, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अ, तो ठीक है, तो वो तो पहले मैं सोचा क्लैरिफाई कर देता हूँ। मेरे को पता है सोल फैंस को वो सब चीज़ों में बिलीव नहीं करते, बट बाकी जो भी लोग इस चीज़ को बिलीव करते हैं कि आ, किसी ने मेरे को टीम वालों ने बोला कि मैं नहीं चाहिए, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। टीम वालों को मेरा इनपुट्स और मेरा कंट्रीब्यूशन टू the team पता है, तो वो।